Hello my dear students, welcome करता हूँ मैं Bharat Panchal और केमिस्ट्री गुरुजी अगेन आप सबका एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो में। तो आज हम लोग identify the compound A B C आपको करने होते हैं। ये क्वेश्चन जनरली एल्डिहाइड कीटोन से बनते हैं, बट कुछ क्वेश्चन अमाइन से भी बन सकते हैं, और जो बन सकते हैं हम देखेंगे। बाकी Amines की देखो यार पाँच छः नेम रिएक्शन और पाँच छः ही रिएक्शन हैं, उनको अच्छे से देख लो। Amines वाले भी सारे आइडेंटिफाई ए बी सी वाले बढ़िया से हो जाएंगे। और इस लेक्चर में जो नोट्स मैं यूज़ करने वाले हूँ वो आपको मिल जाएंगे, और इसके अलावा बाकी सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे Telegram Channel जो कि Bharat Panchal सर के नाम से, टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। An aromatic compound A C seven H six O two on reaction with aqueous ammonia, ध्यान से समझना है, aqueous ammonia heating forms compound B, B on heating with B R two alcoholic potash. अब आपको समझना चाहिए पोटास मतलब K O H, B R two K O H मतलब कौन सी रिएक्शन हो रही है ये, हॉफमैन ब्रोमाइड। अब हॉफमैन ब्रोमाइड कहाँ पर एक्ट करती है, अमाइड पे एक्ट करती है, ठीक है। सी जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है सी सिक्स एच सेवन एन। अब बताना है क्या है ए। सबसे पहले देखो यार सी सेवन सिक्स ये जो होता है ना, ये मतलब लगभग बेंजीन को बता रहा होता है, हाइड्रोजन कम एक दो ज़्यादा अगर हो हाइड्रोजन से तो वो बेंजीन को करता है, और दो ऑक्सीजन है तो मतलब ये किसकी बात की जा रही है, जहां तक मुझे लगता है ब्रा ब्राता ब्राता ये कुछ ऐसा होना चाहिए, है ना। इसकी रिएक्शन आप लोगों ने एक्वस अमोनिया के साथ करी, गर्म करना है तो ये क्या बन जाएगा कुछ इस तरह से, बेंजीन सी ओ एन एच टू। ये है Compound A और ये है बी। फिर आप लोग इसकी रिएक्शन करवाओगे किसके साथ, B R two and four K O H के साथ, तो ये पोर्शन यहाँ से बाहर निकल जाएगा, तो बेटा जी ये क्या बन जाएगा, बेंजीन एन एच टू, जो कि सी है। यह है ए, यह है बी, ये सी। इसके अलावा क्या बनेगा भाई, एक तो के टू सी ओ थ्री बनेगा, एक क्या बनेगा टू एच टू ओ बनेगा, और एक क्या बनेगा टू के बी आर बनेगा। ये साइड प्रोडक्ट होते हैं। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है a compound A on reduction with iron scrap. अब या, याद एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड, अब याद करो यार ये कहाँ था, ये नाइट्रो ग्रुप के साथ F E S C L आता था, है ना। Gives compound B with molecular formula this, जो बी है रिएक्शन करता है C S C L three K O H, C S C L three K O H किसका है, मैंने आपको नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं रिएजेंट्स के, है ना, या फिर आपको पता होना चाहिए क्लोरोफॉर्म और के ओ एच है तो ये कार्बाइल अमाइन रिएक्शन की बात की जा रही है, ठीक है, ऑब्नॉक्सियस स्मेल ऑफ कार्बाइल अमाइन, ठीक है। तो अब आपको ए बी सी बताना, बताओ भाई आयरन स्क्रैप कहाँ पर काम करता है, नाइट्रो पे, है ना, नाइट्रोबेंजीन पे। तो जब आप लोग इसकी रिएक्शन कराओगे with F E and S C L तो इसकी रिडक्शन हो जाएगी और ये क्या बन जाएगा, बेंजीन एन एच टू, जो कि एक प्राइमरी अमाइन है। फिर आप लोग इसकी रिएक्शन करवाओगे with C S C L three and three K O H, तो बेटा जी क्या बन जाएगा, बेंजीन एन सी। तो अब आपको बताना है कि ए बी सी क्या है, तो ये हमारे पास है ए, ये हमारे पास है बी और ये हमारे पास है सी, सिंपल। आगे मूव करते हैं, नेक्स्ट है an organic compound A with molecular formula this on heating with B R two and K O H. B R two K O H कहाँ पर रिएक्ट करता है, अमाइड के साथ, है ना।
Forms a compound B, compound B on heating with C H C L three K O H, बताओ C H C L three K O H यानी कि कार्बाइल अमाइन है। तो दो ही नेम रिएक्शन लगभग उठाई जा रही है अभी तक तो, और इन्हीं को बहुत अच्छे से पढ़ लो भैया, तीन चार नेम रिएक्शन है, इन्हीं से मोस्टली क्वेश्चन बनते हैं इस चैप्टर में, ठीक है। तो देखो यार C three S seven N O से आपको अमाइड बनाना है तो मेरे हिसाब से हो जाएगा C two H five C double bond O N H two, ये कंपाउंड है ए, बता दिया ना ए बी सी, हाँ। इसकी रिएक्शन आप लोग कराओगे किसके साथ, B R two and four K O H, reaction आगे हो रही है तो साइड प्रोडक्ट बाहर निकाल दो, माइनस हो जाएगा टू के बी आर, माइनस हो जाएगा टू एच टू, माइनस हो जाएगा के टू सी ओ थ्री, तो ये क्या बन जाएगा C two H five N H two, ठीक है। फिर इसकी रिएक्शन करवाई गई है किसके साथ, C S C L three and K O H के साथ। तो जब आप लोग इसकी रिएक्शन कराओगे with C H C L three and K O H के साथ, तो बेटा जी क्या होगा, मैं इस रिएक्शन को इधर आगे कर रहा हूँ तो आइसोसाइनेट बनेगा C two H five N C, ठीक है। On reaction with C six H five S O two C L forms a compound D which is soluble in alkali. Okay, देखिए ये बात की जा रही है, ठीक है, ये बन गया। इस बात को थोड़ा ध्यान समझिए। Compound B on heating with C H C L three K O H produce करता है क्या, फॉल्स स्मेलिंग कंपाउंड सी, तो ये हमारे पास कंपाउंड सी हो गया। और फिर ये कह रहा है कि जो कंपाउंड, देखिए ये हमारे पास कंपाउंड ए है, ये हमारे पास कंपाउंड सी है और ये हमारे पास कंपाउंड बी है। जो कंपाउंड बी है C two H five N H two, जब आप लोग उसकी रिएक्शन करवाओगे किसके साथ करवाओगे भाई, C six H five S O two C L के साथ, इसका मतलब होता है बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड, है ना, हिंसबर्ग रिएजेंट बोलते हैं। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर, क्या बन जाएगा, ये चीज़ बाहर निकल जाएगी, C two H five N H S O two benzene, और ये हमारे पास क्या है बेटा, कंपाउंड डी है। हो जाएगा ना कि भाई ए था हमारे पास एक अमाइड, उसकी बी आर टू के ओ एच के साथ रिएक्शन कराई तो हमारे पास क्या बन गया, एक बी बन गया, और बी को जब आप क्लोरोफॉर्म के ओ एच के साथ रिएक्शन करते हैं तो सी बनता है, और अगर उसी बी को आप ट्रीट करते हो विद किसके साथ, यहाँ पर दिया गया है C six H five S O two C L के साथ, तो आपको कंपाउंड डी मिलता है, ये कंपाउंड डी है। उसके बाद है an aromatic compound A with molecular formula B R two K O H के साथ। अब देखो यार ए बताओ क्या दे रखा है, ये दे रखा है बेंजीन होगा, सी ओ एन एच टू है, ये हमारे पास क्या है, मैं इसको थोड़ा सा मिनिमाइज कर देता हूँ सो that कि हमारे पास कुछ जगह बचे और हम कर सकें यहाँ पे, ठीक है। फिर इसकी रिएक्शन कराई गई है किसके साथ, With B R two and K O H के साथ, तो आ, क्या हो जाएगा, डिग्रेडेशन, तो ये बन जाएगा C six H five N H two. फिर आप लोग इसकी रिएक्शन करवा रहे हो C H C L three and N O H के साथ। ये हमारे पास कौन सी रिएक्शन है, कार्बाइल अमाइन रिएक्शन है, तो इसमें क्या हो जाएगा, आइसोसाइनेट बनेगा। अगर इसी की रिएक्शन करवाई गई है किसके साथ, N A N O two plus S C L और टेम्परेचर बहुत कम दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस, तो ये डाइएजोटाइजेशन रिएक्शन होती है जिसको हम लोग बोलते हैं बेंजीन डायजोनियम क्लोराइड। फिर आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करवा दी विद के आई, तो जब डायजोनियम क्लोराइड की रिएक्शन आप के आई के साथ कराते हो तो यहाँ पर क्या बन जाता है, आई। और अगर आप लोगों ने इसकी रिएक्शन करा दी C H three C H two O H, diazonium chloride की रिएक्शन, यहाँ पर डायजोनियम क्लोराइड की प्रॉपर्टीज़ को उभर उभर के यूज़ किया गया है, अल्कोहल के साथ कराते हो तो डायजोनियम क्लोराइड कन्वर्ट हो जाता है बेंजीन में। तो बताइए ए बी सी क्या है, ये हमारे पास है Compound A भाई, ये हमारे पास है Compound बी, ये है Compound ई, ये है कंपाउंड सी और ये है कंपाउंड डी। रिएक्शन से पता चलता है ना, यहाँ पर कार्बाइल अमाइन रिएक्शन है, ये डाइएजोटाइजेशन रिएक्शन है, ये होफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन रिएक्शन है, है ना। और ये तो N A N O two S C L से दो सौ तिहत्तर कैल्विन पे डायजोनियम क्लोराइड बनेगा। यहाँ पर डायजोनियम क्लोराइड की प्रॉपर्टीज़ हैं कि आई के साथ रिएक्शन कराओगे तो आयोडोबेंजीन बनेगा, और जब अल्कोहल के साथ कराते हैं तो अल्कोहल की ऑक्सीडेशन हो जाती है और डायजोनियम क्लोराइड की रिडक्शन होकर वो बेंजीन दे देता है हमें। आगे मूव करते हैं, तो पहले वाले में ए पे जा रहा हूँ मैं, C H three C double H की रिएक्शन मैंने जब एन एच थ्री के साथ कराई तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, अमाइड। तो ये क्या बन गया, C H three C O N H two. फिर आप लोगों ने इसकी रिएक्शन कराई गई है with B R two and K O H, तो B R two K O H Hofmann bromide degradation, बार बार वही रिएक्शन, तो ये क्या बन जाएगा, C H three N H two. फिर आप लोग इसकी रिएक्शन कराओगे C H C L three C H C L three plus three K O H, तो कार्बाइल अमाइन रिएक्शन है जिससे क्या बन जाएगा, C H three N C. आपको ए बी सी बताना है बेटा, तो ये हमारे पास है, नहीं ये नहीं है, ये हमारे पास है ए, ये हमारे पास है बी और ये हमारे पास है सी। अब दूसरे वाले पे आ जाओ, ठीक है, ये है सी सिक्स एच फाइव यानी कि बेंजीन है, ये हम बी वाले क्वेश्चन पे जा रहे हैं, C six H five that is benzene, N two positive B F four negative. और जब आप लोग इसकी reaction N A N O two C U के साथ कराते हो ना, तो ये रिएक्शन आपको डायरेक्ट नाइट्रोबेंजीन देती है। मैंने आपको कन्वर्जेंस की वीडियो कराई है, देखो एक कन्वर्जन है जो लगभग डेढ़ घंटे का, जिसमें सारे Previous Year क्वेश्चन है अलग अलग करवाया है और उसमें सारी तरह की रिएक्शन है, वो भी आप देख सकते हो, या फिर एक थर्टी मिनट्स की वीडियो है, उससे भी आपकी बहुत हेल्प हो जाएगी, ठीक है। जस्ट सर्च करना organic convergence by Bharat Panchal sir. चलो इधर आ जाओ, तो ये क्या बन गया, एन ओ टू बन जाएगा। फिर एन ओ टू की रिएक्शन आप लोगों ने कराई है F E S C L के साथ, तो बेटा ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा aniline, benzene N H two. मैं इसको इधर लिख रहा हूँ, उधर जगह नहीं है। बेंजीन एन एच टू, इसकी एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। इसकी एक्टिविटी को कंट्रोल करने के लिए इसकी reaction C H three C O C L या फिर acidic anhydride that is C H three C double bond O O C double bond O C H three के साथ कराई जाती है पिरिडीन। तो यहाँ से एच और यहाँ से सी एल बाहर निकल जाएगा, ये क्या बन जाएगा, benzene N H C O C H three, इसे बोलते हैं एसिटनलाइड। ठीक है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है सी, ये हमारे पास है बी और ये हमारे पास है A. A is nitrobenzene, B is aniline and C is acetanilide. आगे मूव करते हैं तो नेक्स्ट है हमारे पास, बेटा ध्यान से समझिए, मैं क्वेश्चन नंबर वन पे जा रहा हूँ। C six H five C O N H two यानी कि बेंजीन, बेंजीन के साथ क्या है, सी ओ एन एच टू है। इसकी रिएक्शन आप लोगों ने किसके साथ कराई है, with B R two and K O H के साथ, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारे पास, अ, होफमैन ब्रोमाइड डिग्रेडेशन है, तो एन एच टू आएगा। फिर इसकी रिएक्शन करवाई गई है N A N O two plus S C L, temperature कितने हैं, जीरो से फाइव डिग्री सेल्सियस, तो बी बनेगा, और बी क्या है, ये एन ए एन ओ टू है, ये डायजोनियम क्लोराइड है, है ना। और इसकी रिएक्शन मैं के आई के साथ कराऊंगा तो ये मेरे पास क्या बन जाएगा, आयोडोबेंजीन। सेकंड पे आ जाओ, C H three C L है, इसकी रिएक्शन आप लोगों ने के सी एन के साथ कराई तो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन होगी, C H three C N बनेगा। फिर आप लोग इसकी रिएक्शन करा रहे हो L I A L H four के साथ, रिडक्शन होगी, ये बन जाएगा C H three C H two N H two. फिर इसकी रिएक्शन करवाई गई है, वेरी बैड बेटा जी, इसकी रिएक्शन करवाई गई है C H C L three plus alcoholic K O H. इस, इस चैप्टर की बढ़िया बात यह है कि गुनी चुनी सी रिएक्शन है वो ही बार बार आ रही है। तो बताइए, जब आप प्राइमरी अमाइन की रिएक्शन, ये कार्बाइल अमाइन रिएक्शन है जो इसको कन्वर्ट कर देगी C H three C H two N C के अंदर। अब आपको ए बी सी प्रोडक्ट करना है, तो ये है हमारे पास ए एनिलिन, ये हमारे पास बी डाइजोनियम क्लोराइड और ये हमारे पास सी आयोडोबेंजीन। इस रिएक्शन में ये हमारे पास ए मिथेन नाइट्राइल हो जाएगा, ये, ये है हमारे पास इथेनमाइन बी और ये हमारे पास ethane isocyanide C. I think ये आप लोग इजीली कर सकते हो, पता नहीं मुझे ऐसा क्यों लगता है कि दैट आप लोग कर ही सकते हो, फिर भी मैं करवा रहा हूँ। पहले वाली C six H five N O two है, यानी कि नाइट्रोबेंजीन है हमारे पास, और नाइट्रोबेंजीन की रिएक्शन आप लोगों ने किसके साथ करवा दी, with S N S C L, तो ये क्या बन जाएगा रिडक्शन के लिए एन एच टू। फिर आप लोगों ने इसकी रिएक्शन कराई है N A N O two plus S C L के साथ, तो ये क्या बन जाएगा डायजोनियम क्लोराइड। फिर आप लोग इसकी रिएक्शन जब वाटर के साथ कराओगे तो वो इसको कन्वर्ट कर देता है, इसका नेगेटिव पोर्शन जुड़ता है एच टू का, दैट इज ओ एच, इधर आपका ओ एच जुड़ जाएगा। सेकंड पे आ जाओ, C H three C L है, आई थिंक ये भी किया हम लोगों ने, इसकी रिएक्शन के सी एन के साथ करवाई गई है, तो ये क्या बन जाएगा, C H three C N. फिर आप लोगों ने इसकी रिएक्शन कराई है L I A L H four के साथ, तो बन जाएगा C H three C H two N H two. और फिर जब आप लोग इसकी रिएक्शन एच एन ओ टू के साथ कराओगे तो एच एन ओ टू के साथ इसकी रिएक्शन कुछ इस तरह से होती है बेटा, एच ओ एन ओ। ध्यान से समझिएगा ये रिएक्शन कैसे हो रही है। इतना पोर्शन देखिए, अगर अराइल अमाइन के साथ H N O two reaction करता है तो डायजोनियम क्लोराइड बनता है, अगर अल्काइल अमाइन के साथ H N O two reaction करता है तो हमारे पास अल्कोहल बनता है, ठीक है ना। तो ये ऐसे बन जाएगा C H three C H two O H, यहाँ पर एन टू गैस रिलीज होती है, एन टू गैस रिलीज होएगी याद रखिए, और एक बन जाएगा एच टू ओ। अब आपको ए बी सी बताना है, आई थिंक बताया जा सकता है, ये है ए, ये है बी, ये है सी। सिमिलरली यहाँ पर ये है ए, ये है बी और ये है सी। तो यहाँ पर सारे के सारे ख़त्म हो जाते हैं, जो भी इस चैप्टर के थे सारे के सारे करवा दिए हैं। बाकी इसके बाद आंसर है ये आपके लिए है, सो that कि, अ, जब आपके पास ये पीडीएफ पहुँचे तो आप लोगों को आंसर साथ में मिल जाए। That's all in this video. कुछ भी डाउट हो आप लोग कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। ख्याल रखिए, God bless you all, please take care, जय हिंद।